हेलो दोस्तों, welcome to my channel learning titles. आज हम बात करेंगे macroscopic एंड microscopic में क्या अंतर होता है, इनमें क्या डिफरेंस है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं what is macroscopic. The macroscopic level includes anything seen with the naked eyes. Example house, football. दोस्तों macroscopic level एक ऐसा लेवल होता है, इस लेवल की हम बात कर रहे होते हैं जिसमें कि हम जो चीज़ें हैं, वस्तुएं हैं, उन्हें अपनी आंखों से, नॉर्मल आंखों से देख सकें बिना किसी स्पेशल इक्विपमेंट का यूज़ किए। फॉर एग्ज़ाम्पल आप देख ही सकते हैं घर, घर को हम देख सकते हैं अपनी खुली आंखों से बिना किसी इक्विपमेंट के। और फुटबॉल, फुटबॉल भी एक ऐसी चीज़ है जिसे हम अपनी आंखों से देख सकते हैं नॉर्मली। यानी जो भी चीज़ हम अपनी आंखों से देख सकते हैं, साइज़ में बड़ी हैं, उन्हें नापा भी जा सकता है, उसे हम macroscopic कहते हैं। Microscopic क्या होता है? Microscopic macroscopic का सीधा उल्टा होता है, अपोजिट होता है। Microscopic level includes atom and molecules, things not seen with the naked eyes. Example atom, proton. दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, microscopic level वो लेवल होता है जिसे उस लेवल की बात कर रहे होते हैं, उतनी छोटी-छोटी चीज़ों की हम बात करते हैं जिन्हें हम अपनी नॉर्मल आंखों से नहीं देख सकते। उन्हें देखने के लिए हमें स्पेशल इक्विपमेंट्स चाहिए, जैसे कि एटम्स, प्रोटॉन्स। ये साइज़ में इतने छोटे होते हैं, इन्हें हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते और इन्हें नापने के लिए भी स्पेशल इक्विपमेंट्स चाहिए। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.